स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को हमारे prerana TV Channel के तरफ से भी दीदी नमस्कार। अगर दीदी अभी तक आपने हमारे prerana TV Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप सभी को डी एन आर एल एम से जुड़ी उसके साथ साथ केंद्र सरकार के द्वारा जो भी योजना चलाई जाएगी सबसे पहले दीदी आप सभी को अवगत कर दिया जाएगा। तो प्लीज़ हमारे prerana TV Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर दीदी आप पहले से ही डी एन आर एल एम में जुड़ी हैं तो आपसे निवेदन है कि पंचसूत्र का पालन करना बिल्कुल ना भूलें। साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय से ऋण वापसी, लेखा जोखा, इन पंचसूत्रों का करें पालन और अपने समूह को रखें सक्रिय, क्योंकि सक्रिय समूह को ही योजनाओं का लाभ दिया जाता है और वरीयता भी मिलती है। तो चलिए दीदी ज़्यादा ना बात करते हुए मेन टॉपिक की तरफ आते हैं, जैसा कि आपने हमारे थंबनेल में देखा है। ई श्रम कार्ड। जी हाँ दीदी, आप सभी को जैसा पता होगा कि योगी सरकार मजदूरों को दे रही है हर महीने पाँच सौ रुपये। आप भी उठा सकते हैं लाभ, जाने कैसे। सबसे पहले दीदी आप सभी को बताना चाहती हूँ कि अगर अभी तक आपने ई श्रम कार्ड नहीं बनवाया है तो जल्द से जल्द पास ही अपने ई सी एस सी सेंटर पर जाकर ई श्रम कार्ड जरूर बनवा लें, क्योंकि ये दिसंबर तक अनिवार्य भी है और आपको लाभ भी मिलेगा जनवरी से। सीएम योगी आदित्यनाथ ने असंगठित क्षेत्र के करीब ढाई करोड़ और पंजीकृत गरीब साठ लाख मजदूरों को दिसंबर से मार्च तक पाँच सौ रुपये प्रति माह देने की घोषणा कर दी है। योगी सरकार मार्च 2022 तक मजदूरों को हर महीने पाँच सौ रुपये देगी। यदि किसी के पास ई श्रम कार्ड है और वह उत्तर प्रदेश का स्थायी निवासी है तो इस रकम को पाने का हकदार है। इसके लिए रजिस्ट्रेशन कराना होगा अनिवार्य। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने असंगठित क्षेत्र के करीब ढाई करोड़ और पंजीकृत करीब साठ लाख मजदूरों को दिसंबर से मार्च तक पाँच सौ रुपये प्रति माह देने की घोषणा की है। मुख्यमंत्री की इस घोषणा के बाद e shram card पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कराने वाले श्रमिकों की संख्या बढ़ रही है। सोमवार को सुबह तक दो करोड़ छिहत्तर हजार से अधिक श्रमिकों ने पोर्टल्स पर अपना रजिस्ट्रेशन करा लिया है। तो दीदी बता दें कि रजिस्ट्रेशन के लिए जरूरी दस्तावेज कौन-कौन से हैं। श्रमिकों को रजिस्ट्रेशन के लिए Aadhaar number, mobile number, Aadhaar link और बैंक अकाउंट देना होगा। अगर किसी श्रमिक का मोबाइल नंबर आधार से लिंक नहीं तो वह नज़दीकी के सीएससी कॉमर्स सर्विस सेंटर पर जाकर बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण के माध्यम से पंजीकरण कर सकता है। इसके अलावा हेल्प डेस्क नंबर पर कॉल किया जा सकता है।
क्रेडेंशियल्स की पुष्टि करने के बाद e-SHRAM पोर्टल पर मोबाइल नंबर अपडेट हो जाएगा। e-SHRAM पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन से पहले इन बातों का रखें ध्यान। श्रमिक की उम्र 16 साल से ज़्यादा और 60 साल से कम होनी चाहिए। आप सभी दीदी से निवेदन है कि अपने समूह के मीटिंग में यह चर्चाएँ जरूर कर लें। श्रमिक की उम्र 16 से ज़्यादा और 60 साल से कम होनी चाहिए। किस लिए? ई श्रम कार्ड बनवाने के लिए। श्रमिक इनकम टैक्स का भुगतान न करता हो। जी हाँ, अगर वो इनकम टैक्स पे ही होगा तो उसे नहीं मिलेगा इन योजना का लाभ। अगर कोई श्रमिक टैक्स पेयर है तो वह पोर्टल्स पर रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकता। ईपीएफ और ईएसआईसी का सदस्य भी पोर्टल्स पर रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकता। कृषि श्रमिकों के पास सबसे अधिक ई श्रम कार्ड पाए जाएंगे क्योंकि वह गरीब हैं। उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक ई श्रम कार्ड कृषि श्रमिकों के पास है। इनकी कुल संख्या एक करोड़ तैंतीस लाख अट्ठासी हजार पाँच सौ बयालीस है। दूसरे नंबर पर घरेलू कामगार हैं जिनकी संख्या तिरालीस लाख चालीस हजार एक सौ ग्यारह है। वहीं तीसरी नंबर पर निर्माण क्षेत्र में लगे श्रमिक हैं जिनकी संख्या पच्चीस लाख तिहत्तर हजार सात सौ चालीस है। सरकार ने e-shram पोर्टल पर अड़तीस करोड़ श्रमिकों का रजिस्ट्रेशन कराने का लक्ष्य रखा है। पूर्वांचल में सबसे ज़्यादा श्रमिक रजिस्टर्ड हैं। सबसे ज़्यादा श्रमिक पूर्वांचल से e-shram पोर्टल्स पर रजिस्टर्ड हुए हैं। इनमें कुशीनगर पहले और महाराजगंज दूसरे नंबर पर है। इसके बाद बहराइच, सिद्धार्थनगर और गोंडा जिले का नंबर आता है। कुशीनगर में नौ लाख तैंतीस हजार पाँच सौ पचहत्तर श्रमिकों ने रजिस्ट्रेशन कराया है, जबकि महाराजगंज में आठ लाख छियानवे हजार आठ सौ उनहत्तर श्रमिकों ने रजिस्ट्रेशन कराया है। पुरुषों के मुकाबले रजिस्ट्रेशन कराने में महिलाएं आगे हैं। रजिस्ट्रेशन कराने वाले महिलाएं या पुरुष, महिलाएं आगे हैं। 16 दिसंबर 2021 तक के आंकड़ों के मुताबिक इक्यावन दशमलव सत्रह फीसदी महिलाओं के पास ई श्रम कार्ड है, जबकि पुरुषों में मात्र अड़तालीस दशमलव तिरासी फीसदी के पास ही ई श्रम कार्ड है। महिलाओं में सबसे ज़्यादा रजिस्ट्रेशन 18 से 40 साल की महिलाओं ने किया है। अगर दीदी आप लोगों ने नहीं किया तो जल्द से जल्द आप लोग अपना ई श्रम कार्ड जरूर बनवा लें और इस योजना का लाभ उठा लें।
हो सकता है दीदी आगे चल के और भी कुछ योजनाएं ई श्रम कार्ड से जुड़ जाएं, जिसे आप लाभ उठा सकें। आपको एक और सूचना बताना है कि आपको ये बता दें कि ई श्रम कार्ड से एक और फ़ायदा है, जो दीदी अत्यधिक गरीब होंगी उन्हें आवास भी दिया जाएगा इसके तहत, जो अभी अनाउंसमेंट नहीं हुआ है। ई श्रम कार्ड योगी सरकार मजदूरों को दे रही है महीने पाँच सौ रुपये, आप भी उठा सकते हैं फ़ायदा, तो आप क्यों नहीं है उठा रहे हैं? जल्द से जल्द आप लोग इस योजना का लाभ जरूर उठाएं, ई श्रम कार्ड जरूर बनवाएं। आप सभी दीदी से निवेदन है कि आप समूह चलाती हैं, आप हमसे जुड़ी हैं, तो आपसे रिक्वेस्ट इतना है कि आप अपने समूह के बैठक में सभी दीदियों से चर्चाएं करके ई श्रम कार्ड जरूर बनवा लें। ग्राम संगठन के मीटिंग में जब आप बैठक करें वहाँ पे भी इस बारे में जरूर चर्चा करें कि सभी दीदी को ई श्रम कार्ड बनाना अनिवार्य है, या क्लस्टर की मीटिंग में जब भी आप कोई भी बड़ा महोत्सव या बड़ा मीटिंग रखें तो वहाँ पर सभी को ई श्रम कार्ड के बारे में ज़रूर बताएं, इनकी योजनाओं के बारे में बताएं। अगर आपके पास समय नहीं तो हमारे इस वीडियो को आप उनके पास शेयर ज़रूर कर दें, क्योंकि हो सकता है शेयर करने से उनको कुछ समझ में आए और वह ई श्रम कार्ड का लाभ जरूर उठा लें। तो चलिए दीदी, आज के वीडियो में बस इतना ही। जाते जाते एक बार फिर कहना चाहूँगी कि अगर आप अभी तक हमारे prerana TV channel को सब्सक्राइब नहीं की हैं तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको केंद्र सरकार के द्वारा जो भी योजना चलाई जाएगी फ़ायदेमंद रहेगी आप दीदियों के लिए, तो हम अपने चैनल पे सबसे पहले आप सभी को अवगत कर देंगे। क्योंकि जब तक आपको योजनाओं के बारे में पता नहीं चलेगा दीदी आप लाभ नहीं उठा सकती, तो इसके लिए आपको सबसे पहले हमारे prerana TV channel को सब्सक्राइब करना होगा। तो चलिए आज की वीडियो बस इतना ही। धन्यवाद। जय आजीविका।